जो Polyp होते हैं वो यूजुअली रेक्टम में होते हैं या सिग्मॉइड में होते हैं। यूजुअली वे अंदर भी हो सकते हैं। Polyp सिंगल हो सकता है, Polyp मल्टीपल हो सकता है। Polyp का मतलब है एक छोटी सी मांस की गांठ। ये जो है ना, ये दो तरह के होते हैं। ये जो Polyp होते हैं, जो आंत होती है या रेक्टम होती है, सिग्मॉइड होती है, उसकी आंत की जो दीवार होती है उससे उगते हैं। ये लटके हुए हो सकते हैं या चिपके हुए हो सकते हैं। जो लटके हुए Polyp होते हैं उन्हें हम पेडंकुलेटेड Polyp कहते हैं और जो चिपके हुए Polyp होते हैं उन्हें हम सेसाइल Polyp कहते हैं। तो जैसा मैंने कहा कि ये सिंगल भी हो सकते हैं, ये मल्टीपल भी हो सकते हैं, कई भी हो सकते हैं। जो Polyp होते हैं इनकी सतह पर छोटे-छोटे छाले या घाव उतर जाते हैं, क्योंकि लेट्रिन इनके ऊपर से जो निकलती है तो इनको छीलती हुई निकलती है। अगर लेट्रिन कॉन्स्टिपेशन होगा, लेट्रिन टाइट होगी, हार्ड होगी, तो चूंकि ये Polyp छिल जाते हैं तो उनके ऊपर छाले हो जाते हैं और जो छाले हो जाएंगे तो उनमें से ब्लीडिंग होने लगेगी। जैसा मैंने पहले भी कहा, जो Polyp से ब्लीडिंग होती है वो फ्रेश होती है, खून जो होगा वो बिल्कुल लाल रंग का होगा, जो खून होगा वो लेट्रिन के ऊपर लगा हुआ होगा या लेट्रिन के पहले आएगा बूंद बूंद बूंद, या लेट्रिन करने के बाद आएगा बूंद बूंद बूंद, लेकिन ये पेनलेस होगा और फ्रेश होगा। एंड यूजुअली बच्चे को कॉन्स्टिपेशन होगा या नॉर्मल लेट्रिन भी हो सकती है, लेकिन बच्चे को ऐसा नहीं होगा कि लूज मोशन हो रहे हो या उसके पेट में दर्द हो, ऐंठन हो या मरोड़ा हो। मोस्ट कॉमनली Polyp यूजुअली तीन, चार, पाँच, छह साल उम्र के बच्चों को होता है, लेकिन कभी-कभी बड़े बच्चों में भी देखने में मिल जाता है, कभी-कभी बहुत छोटे बच्चों को भी मिलता, मिल जाता है, लेकिन यूजुअली तीन साल, चार साल, पाँच साल ये एज ग्रुप है जिसमें सबसे ज्यादा हमें Polyp दिखाई देता है। अब प्रश्न होता है कि अगर बच्चे को ब्लीडिंग हो रही है तो हम क्या करें, कैसे पहचानें कि खून कहां से आ रहा है। इस चीज को देखने के लिए कि खून कहां से आ रहा है, सबसे अच्छा जो उपाय है वो है सिग्मोइडोस्कोपी, या जिसे आप कह सकते हैं शॉर्ट कोलोनोस्कोपी। शॉर्ट कोलोनोस्कोपी करने के लिए हम बच्चों को एक छोटा सा एनिमा देते हैं जिससे आंत साफ हो जाती है। साफ करने के बाद हम लेट्रिन के रास्ते से एक पतली सी लचीली ट्यूब पास करते हैं जिसके टिप पर लाइट होती है और एक कैमरा लगा हुआ होता है। जैसे ही आंत में लाइट डालते हैं और कैमरा, तो पूरे के पूरे अंदर के दृश्य को कैमरे पर देखा जा सकता है। और चूंकि लाइट तेज होती है तो पूरी की पूरी आंत हमें दिखाई दे जाती है। ये आंत से क्लियर हो जाता है कि कहीं कोई गांठ तो नहीं है, कहीं कोई छाले तो नहीं है, कहीं कोई और चीज तो नहीं है जिससे Polyp आ, जिससे ब्लड आ रहा है। इसका मतलब यह है कि अगर बच्चे को ब्लीडिंग हो रही है, उस ब्लीडिंग को यह पहचानने के लिए कि ब्लीडिंग कहां से हो रही है, सबसे अच्छा जो उपाय है वो है सिग्मोइडोस्कोपी करना या शॉर्ट कोलोनोस्कोपी करना।
जो शॉर्ट कोलोनोस्कोपी की जाती है छोटे बच्चे में, इसमें किसी भी तरह की किसी एनेस्थीसिया की, नींद की दवाई की, उसकी किसी भी प्रकार की आवश्यकता नहीं होती है। एक छोटा सा एनिमा देना पड़ता है एंड लेट्रिन के रास्ते से एक पतली लचीली रबर पास कर लाइट डाल के उसको देखा जा सकता है। पूरी की पूरी सिग्मॉइडोस्कोप में पांच मिनट का टाइम लगता है और इससे क्लियर हो जाता है कि बच्चे को ब्लड कहां से।